दोस्तों यार आज हम बात करने वाले हैं सैमसंग की तरफ से आने वाले QLED TV के बारे में, जिसका नाम है Neo QLED 50 inch Q90A इसका मॉडल नेम है। अल्ट्रा एच डी 4K की रेजोल्यूशन के साथ आती है, एकदम स्टनिंग डिस्प्ले है, आपको पिक्चर क्वालिटी काफ़ी अच्छी इसमें देखने को मिलती है। परफेक्ट पिक्चर क्वालिटी ऑलवेज इस पर देखोगे आप, कोई भी रिफ्लेक्शन नहीं पड़ती है स्क्रीन पे, और जो भी स्क्रीन पे आप देख रहे हो कलर्स वगैरह काफ़ी एनहांस्ड दिखते हैं, कॉन्ट्रास्ट अच्छा दिखता है, ब्लैक लेवल्स आपको काफ़ी अमेजिंग दिखेंगे। और इसमें जो है साउंड बार वगैरह कनेक्ट करके आप जो है काफ़ी अच्छी क्वालिटी की ऑडियो भी यहाँ पे ले सकते हो। quantum dot की टेक्नोलॉजी मिलती है, यहाँ पे इमर्सिव एक्सपीरियंस हो जाता है, कलर्स जो है काफ़ी अच्छे दिखते हैं, डीप कॉन्ट्रास्ट देखने को मिलता है। इस टीवी में सिंपली टैप टू कनेक्ट का भी फीचर मिलता है, यानी आप अपने फ़ोन को जस्ट टैप करोगे इस टीवी के साथ और वो अपने जो है टीवी के साथ कनेक्ट हो जाता है। लॉन्च ईयर इस टीवी का 2021 है, लेटेस्ट Smart TV है सैमसंग की तरफ से। और इसमें जो फीचर्स दिए गए हैं, ऑडियो फीचर्स मैं बता दूं, 40 वॉट का जो है आउटपुट आपको देखने को मिल जाएगा, दो स्पीकर्स टोटल दिए गए हैं। और इस टीवी में netflix, YouTube, Disney plus, Hotstar जैसी एप्लीकेशन सभी चल जाती हैं। स्क्रीन मिररिंग भी आप कर सकते हो, ब्लूटूथ दिया गया है तो जो है अगले अपने साउंड बार्स को, मतलब जो वायरलेस साउंड बार्स होते हैं उनको कनेक्ट कर पाओगे। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो यहाँ पे टाइजन का ऑपरेटिंग सिस्टम दिया गया है जो कि सैमसंग की तरफ से आता है। कनेक्टिविटी फीचर्स में जो है टोटल आपको चार HDMI ports देखने को मिल जाएंगे, दो USB ports देखने को मिलते हैं एंड टोटल 14 केजीज का ये जो है टीवी देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे नो मैटर आपको जो है काफ़ी अच्छी ब्रांड की तरफ से काफ़ी अच्छी टीवी देखने को मिल रही है, 50 inch की स्क्रीन साइज़ के साथ में quantum dot की टेक्नोलॉजी भी दी गई है, 4K की रेजोल्यूशन है, आपको पिक्चर क्वालिटी या ऑडियो क्वालिटी में कोई भी यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। सो, आप सभी को कैसा लगा जो है सैमसंग का ये ब्रांड न्यू टीवी, मुझे अपने ओपिनियन शेयर करते हुए बताइए कमेंट बॉक्स में। वीडियो पसंद आए तो यार प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब कीजिए अगर मेरे चैनल पे नए हो तो। मिलता हूँ आप सभी से अगले वीडियो में।